हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो तुम सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक से सब्सक्राइब कर दो। गेमिंग चैनल पे हमने एक और है जो गेमिंग सीरीज है उसे स्टार्ट किया था। मुझे वो गेम पर्सनली पसंद आया, इसलिए पसंद नहीं आया क्योंकि वो अच्छा है, मुझे इसलिए पसंद आया क्योंकि मैंने एक गेम देखा था टेक्नो गेमर के स्ट्रीम में। स्ट्रीम में क्यों कहूँ मैं, मैं सीधा बोलता हूँ ना, वीडियो में देखा था अपन लोगों ने। वो एक पैल वर्ल्ड टाइप का था जहाँ पे वो पैल पकड़ता था, उनसे काम कराता था। तो भाई अपना लैपटॉप टूटा हुआ है तुम लोग को पता है, तो एक्साइटमेंट तो होता है, खेलने का मन करता है कि हम भी खेलें। तो नहीं खेल पाए थे उस टाइम पे, बट इस टाइम पे हमको उसका एक अल्टरनेटिव मिल चुका है, मारीबो गो। तो ऐसा कुछ है, मिराबो गो ऐसा नाम है उसका, मैं भूल गया क्या नाम था, एक सेकेंड, हाँ मिराइबो गो। तो ये गेम है बिल्कुल शानदार है, उसी की तरह है। तो मैंने उसी की गेमिंग सीरीज को स्टार्ट किया है, तुम लोग जाकर उसे ज़रूर से देख लेना। वैसे तुम लोग जाते नहीं हो, मैं भले कह दूँ चाहे कुछ भी कहूँ, क्योंकि मैंने कहा था कि तुम लोग नोबल को जाकर रीड करो, डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, तुम लोगों ने उसे भी नहीं किया। मैंने अभी कहा है कि तुम इस गेमिंग गेमिंग चैनल की वीडियोस में जाके भी अपना सपोर्ट दिखाओ, कुछ नहीं तो बस जाके लाइक कराया करो, कम से कम वो दूसरों के फीड तक तो पहुँचे, यूट्यूब कम से कम रिकमेंड तो करे यार हमारे वीडियोस को किसी को। तो तुम लोगों के होने का कुछ तो होना चाहिए ना कि हाँ हम हैं, तुम लोग दिखाओ कि हम हैं, हम करेंगे। जब मैं तुम लोग के लिए इतना कुछ ट्राई करता हूँ तो तुम लोग मेरे लिए इतना कुछ नहीं कर सकते। नहीं यार करते हो, तुम लोग भी करते हो, काफ़ी सारे लोग करते हो, तो ऐसा कहना गलत बात होगा, एक दो लोग के लिए ऐसा गंदी बात। आ जाते हैं पिछले एपिसोड पर और देख लेते हैं कि पिछले एपिसोड में क्या हुआ था। तो पिछला एपिसोड जो था बहुत शानदार था, जहां हमने देखा था कि जुआन की फाइट चल रही होती है यहाँ पे जीजी के साथ, और जियो जुआन को जियो युआन को घेर लिया होता है जीए और जी सैन ने। यहाँ पे जी जी जुआन के साथ तगड़ी बैटल करता है, लेकिन उसे कुछ भी हासिल नहीं होता क्योंकि उसने जितने अटैक किए थे जुआन ने सारे ही डॉच कर लिए थे, जबकि जुआन ने उसके ऊपर अटैक किया होता उससे उसकी हालत ख़राब हो चुकी थी। जिसके बाद हम देखते हैं जी सैन जी ए के साथ मिलकर, जी सैन जी जी के साथ मिलकर जो यान के ऊपर अटैक करने के लिए चला जाता है। जो देखकर जो युआन तुरंत ही कहता है वो मेरे क्लेन का बंदा है, अगर तुमने उसे मारा भी तो भले ही मेरा क्लेन गिरावट की स्टेज पर है, मैं अभी तुम्हारे तीनों के नाम और निशान को एशियन वर्ल्ड से मिटा दूंगा। जो देखकर जी कहता है तुम्हें डर लग रहा है क्या, तुम्हें लग रहा है हम इतने बेवकूफ़ हैं कि हम तुम्हारी बात में आ जाएंगे, तुम में से आज कोई नहीं बचने वाला, सबके सब मारे जाओगे। जिसके बाद जी सैन और जीए को जोयान का सामना करता हुआ देखकर यूना और कालीन देखती हैं और बेहद डर गई होती है। और एपिसोड में वहीं एंड कर देता हूँ। तो ये जो एपिसोड है जस्ट वहीं से स्टार्ट होता है। देखो अगर तुम गेमिंग चैनल के लिंक की बात कर रहे हो तो फिर वो तुम लोग को डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, नोबल की लिंक की बात कर रहे हो वो भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सब कुछ तुम्हें डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन जाकर चेक कर लिया करना। तो आ जाओ अब चलते हैं एपिसोड पर। तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से।
इस टाइम पे जीसन को अपनी तरफ आता हुआ देखकर जोयान भी उसकी तरफ देखते हुए कहता है, क्या वास्तव में ऐसा हो सकता है कि जो ये मून डेमन लॉर्ड्स हैं ये इतने ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल और बेकार हों कि एक छोटे से थ्री स्टार डाउडी लेवल के वॉरियर को मारने के लिए दो फाइव स्टार लेवल के वॉरियर्स को आना पड़े, जिसमें से एक तो सिक्स स्टेप पर हाफ स्टेप है। ऐसा लगता है ये मेरे लिए काफी ज्यादा रिस्पेक्ट की बात है कि थ्री मून लॉर्ड मेरे सामने खड़े हुए हैं। जोयान की बात को सुनकर जीसेन थोड़ा भी नाराज नहीं हुआ होता, उसके बजाय वो सिर हिलाते हुए कहता, आप एक नॉर्मल थ्री स्टार डाउरी नहीं है, एक ऐसे पर्सन के तौर पर जो थ्री स्टार लेवल के पावर के साथ फाइव स्टार के वॉरियर को रोक सकता है, उसे भला नॉर्मल कैसे माना जा सकता है। इसीलिए मैं भी वैसा ही हूँ। पहली बार मैंने देखा है कि इतनी कम उम्र में कोई पर्सन इतना ज्यादा टैलेंटेड है कि उसकी स्पिरिचुअल पावर होली रियलम पर पहुंच गई। साथ ही आपके पास शानदार एल्केमी स्किल भी है। अगर आप तब तक वेट करते जब तक कि आपके पास बाहर आने की पावर नहीं होती, तो इसे फ्यूचर में आसानी से कोई भी आपको छेड़ने की हिम्मत नहीं करता। लेकिन अफसोस की बात है कि अब आपके पास मौका नहीं है। और इतना कहने के बाद इसकी आंखें सिकुड़ चुकी होती है और एक पावरफुल फाइटिंग भी रिलीज होने लगती है, जिससे ऐसा लगता है जैसे पूरे एरिया के अंदर अंधेरा हो गया हो। उसके ऑरे को देखकर जॉन की आंखें झुक गई होती है और जॉन तुरंत ही कहता है, इतनी पावरफुल पावर। पीठ के पीछे हाथ रखकर खड़े हुए इस पर्सन को देखकर जॉन वास्तव में एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा था कि इस ओल्ड मैन के अंदर इतनी खतरनाक पावर होगी। हालांकि फाइटिंग भी तेजी से फ्लो हो रही होती है और ऐसा लग रहा होता है कि आसानी से जॉन को सप्रेस कर सकता है। आखिरकार एक बंदा जो सिक्स स्टेप पर हाफ स्टेप है, दूसरी तरफ एक फाइव स्टार डाउडी लेवल का स्टार्टिंग लेवल का बंदा, जोयान को भी भरोसा नहीं था कि वो इन दो के खिलाफ लड़ पाएगा। यहाँ तक कि जीतना तो छोड़ो, ड्रा की भी पॉसिबिलिटी नहीं थी। यहाँ तक कि उनके अगेंस्ट फाइट करके कुछ देर तक टिकने की भी जो पॉसिबिलिटी थी वो केवल फिफ्टी फिफ्टी ही थी। हालांकि जुआन के सामने अगर जीयू जी जी भी होता तो जुआन उसके साथ कॉम्पीट कर सकता था, लेकिन बगल वाले के बाद अब शायद जोयान तीस परसेंट भी श्योर नहीं है कि वो उन्हें रोक पाएगा। और वैसे भी जॉन की काफी सारी पावर बर्बाद हो चुकी थी और जहां जॉन को अपनी एक्सट्रीम पावर का यूज करना पड़े, ऐसी फाइट ये दूसरी बार थी जब जॉन एशियन कॉन्टिनेंट के अंदर आया और ऐसी अनप्रेडिक्टेबल फाइट का सामना करते हुए ऑब्वियसली जॉन पीछे तो नहीं हट सकता था। हालांकि पहली बार यह फाइट तब हुई थी जब जॉन मिंग्यो वैली में एशियन तियानलॉग ट्राइब के एल्डर से जाकर मिला था, जहां वो हार गया था और मरने वाला था, लेकिन लिन जुआन ने उसे बचा लिया था। हालांकि यहाँ पे इस बार एंसेस्टर जियो युआन ने जियू को रोक रखा है, लेकिन उनके पास भी फाइट बैक करने का कोई रास्ता नहीं। दोस्तों अब गु युआन और बाकी के लोग काफी ज्यादा वीक हैं। साथ ही जॉन को पता था आज का टाइम काफी ज्यादा टफ है और यहाँ से बच निकलना एकदम इम्पॉसिबल। अब तो कोई मिरेकल ही था जो यहाँ पर हो जाए, लेकिन जॉन कहता है कोइंसिडेंस केवल एक ही बार होता है, बार बार नहीं हो सकता, इसीलिए बेकार में उम्मीद रखना बेवकूफी होगी। ना ही कोई भागने का रास्ता है और ना ही कोई बचाने के लाने वाला, मैं केवल लड़ ही सकता हूँ। दूसरा ये सोचकर कि यहाँ पे इतने सारे लोग जो यहाँ से लड़ने आए हैं और आज उसका लास्ट डे हो सकता है, जॉन प्राउडफुल तरीके से आसमान की तरफ देखते हुए चिल्लाते हुए कहता है, अगर यही लास्ट दिन है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, चलो मुझे देखने दो कि तुम कितने पावरफुल हो। और इतना कहने के बाद जोयान प्राउडफुल तरीके से जोर से हंसता है। दूसरी तरफ दो फाइव स्टार डाउडी का सामना करते हुए एक स्ट्रॉन्ग सिक्स स्टार डाउडी भी आसानी से उन्हें छेड़ने की हिम्मत नहीं करेगा। दूसरी तरफ जोयान अभी भी अपनी थ्री स्टार की पावर के साथ उनसे लड़ने की हिम्मत रखता था। ये करेज अपने आप में काबिल तारीफ था। हालांकि ऐसा नहीं था कि जोयान यहाँ पे कुछ भी हवाबाजी में कर रहा था, बल्कि ऐसा लग रहा था कि जॉन ने पहले से ही एक स्ट्रेटजी बना कर रखी हुई है। जॉन का यहाँ पे सीधा सा मानना था कि जहाँ जीयू को एंसेस्टर ने रोक रखा है तो अब उसे निपटना है जी सिन से, और जी सिन से निपटना आसान नहीं होगा। साथ ही साथ यहाँ पे जीजी भी है, तो जोयान को इन दोनों को रोकने के लिए अपने हाथ के जो इटर्नल फायर एसिड रूलर होता है उसकी तरफ देखता है और अचानक ही उसे कलरफुल लाइट निकलने लगती है और जीजी के बगल में एक घोस्ट फिगर अपीयर होती है जो उसके खोपड़े के झोपड़े की तरफ अटैक कर देती है। जॉन के एक अटैक के साथ जीयू को फिर से पीछे की तरफ हटना पड़ता है। दूसरी तरफ उसका जो ब्लड ड्रिंकिंग ब्लेड होता है वो जोयान के रूलर से टकरा रहा होता है और पूरी पावर को लगा रहा होता है, लेकिन एक एक्सचेंज ने उसे एकदम हैरान कर दिया होता है। जॉन के अटैक के सामने वो कोई भी सक्सेस हासिल नहीं कर पा रहा था। हालांकि वो फाइव स्टार डाउडी था और इसे कंट्रोल कर रहा था, लेकिन ये उम्मीद नहीं की जा सकती थी कि जॉन के रूलर के सामने आखिरकार उसके अटैक को बढ़ने में कितनी ज्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि जॉन के सामने वो दूसरी तरफ अचानक ही जो यान एक हिडन अटैक जीजी की तरफ कर देता है। हालांकि यहाँ पे देखा जा सकता था कि जीजी काफी ज्यादा प्रेशर में था जॉन के टर्नल रूलर का सामना करते हुए। दूसरी तरफ जीसिन जो यहाँ से ज्यादा दूर नहीं होता, अचानक ही उसका चेहरा पीला पड़ गया होता है जब उसने जोयान को अचानक अटैक करते हुए देखा था थर्ड ब्रदर की तरफ। हालांकि जीजी यहाँ पे जोयान से ज्यादा दूर नहीं था, लेकिन ऐसा लग रहा था कि उसके पास उसे बचाने का ज्यादा टाइम नहीं है। और ये जीजी को देखते हुए जीसिन के चेहरे पर करारा तमाचा जैसा होता है। उसकी उदास आंखें जो यान पर पड़ती और फिर उसने कुछ नहीं कहा होता और अपने हाथ को लहराते हुए एक तेज हवा से जॉन की तरफ अटैक किया होता है। जॉन को भी इस फाइटिंग क्वी का एहसास हुआ होता है और उसने ऐसा करने की हिम्मत नहीं की होती कि जोयान डायरेक्ट आगे बढ़ जाए। दूसरी तरफ उसके अटैक के साथ जॉन हालांकि पीछे की तरफ हट रहा होता है, लेकिन जॉन हैरान होकर उसकी तरफ देखते हुए कहता है कितना पावरफुल अटैक था। जॉन को उम्मीद नहीं थी कि बस एक नॉर्मल सा हाथ का स्लैश ही उसे इतना ज्यादा हैरान करने में कैपेबल होगा और पीछे हटाने पर मजबूर। ऑब्वियसली इसकी जो पावर है वो और ज्यादा पावरफुल होगी। और ये देखकर कि जॉन उसके अटैक को आराम से डॉच करके पीछे हट गया है। जिस इनका चेहरा अभी भी और बदसूरत हो रहा होता है, वो तुरंत ही कहता मुझे देखने दो, तुम मेरे कितने और अटैकों को झेल सकते हो। उसकी जो उंगलियां होती है वो मुड़ी हुई होती हैं और बदल रही होती हैं। वो जब जॉन का सामना करता है तो एक भयंकर पकड़ के साथ ऐसा लगता है जैसे पूरी की पूरी वाइल्ड एनर्जी अचानक ही उबल पड़ी हो और जबरदस्त एक बड़े पाम अटैक के अंदर इकट्ठा हो गई हो और उस जगह की तरफ जा रही हो जहां पे जोयान था। दोस्तों जोयान के आसपास की जो वाइल्ड एनर्जी होती है वो भी एकदम फ्रीज हो रही होती है, मानो जैसे किसी रुके हुए पानी की तरह हो। चाहे उसने कैसा भी व्यवहार किया हो उसमें कोई भी हलचल या मूवमेंट नहीं थी। और ये देखकर कि जॉन हेवन और अर्थ की एनर्जी का यूज नहीं कर सकता, जॉन का आमतौर पर शांत रहने वाला चेहरा भी थोड़ा सा डरा हुआ दिख रहा होता है और जॉन चिल्लाते हुए कहता है स्पेस फ्रीजिंग।
क्या सिक्स स्टार डाउडी लेवल का वॉरियर वास्तव में ऐसी किसी टेक्निक का यूज कर सकता है और स्पेस को फ्रीज कर सकता है? लेकिन इसकी पावर केवल सिक्स स्टार नहीं बल्कि फाइव स्टार पर है, तो वो स्पेस को कैसे सील कर सकता है? ये तो सिक्स स्टार डाउडी का अनबीटेबल बैटल स्किल है, जिससे कोई भी हेवन और अर्थ के बीच फाइटिंग एनर्जी को कंडेंस नहीं कर सकता। ऐसा लग रहा था पूरे बैटल के बीच में जोयान ने सबसे मेन चीज तो खो ही दी, जो कि कोई थी। अब जोयान का ऐसा था कि जोयान बिना तलवार के बैटल में कूद चुका है। हालांकि इसे कहा जाए तो स्पेस को जो फ्रीज किया गया था वो अभी भी उतने हाई लेवल का नहीं था, लेकिन बात सिर्फ इतनी थी कि जॉन अभी भी थ्री स्टार डाउडी पर था, जिसकी पावर जी सेन से पूरी तरीके से अलग लेवल पर थी। और यही एक रीजन था कि जोयान को अभी भी इसका जो प्रेशर है वो महसूस हो रहा था। दोस्तों अब जीजी भी तुरंत ही कहता है सेकंड ब्रदर आप सिक्स स्टार डाउडी कब बने? जो देखकर जी सिन तुरंत ही कहता है मैंने बस कुछ टाइम पहले ही ब्रेक थ्रू हासिल किया है और मेरे पास आपको और सीनियर ब्रदर को बताने का टाइम नहीं था। दूसरी जब स्पेस को जी सिन ने फ्रीज किया होता है तो जियो युआन ने भी इसे महसूस किया होता है और उनके इंप्रेशन बदल गए होते हैं। वो तुरंत ही कहते हैं आखिरकार ये जीसिन सिक्स स्टार डाउडी पर कब पहुंचा? उन्हें पता था कि सिक्स स्टार डाउडी का हाफ स्टेप और रियल सिक्स स्टार डाउडी दो अलग लेवल हैं। साथ ही स्पेस सॉलिडिफिकेशन एक ऐसी चाल है जो कि पीक फाइव स्टार डाउडी लेवल के वॉरियर को भी मार सकती है। ऐसा कहा जा सकता था कि जो युआन को अभी भी जोयान के ऊपर भरोसा था कि वो जीसिन और जीजी को रोक सकता था, लेकिन अब इस तरीके से वो होप भी खत्म हो चुकी थी। आखिरकार सिक्स स्टार डाउडी जिसने स्पेस को फ्रीज कर दिया है। दोस्तों जो जुआन जो कि जियो युआन जो कि जीयू से लड़ रहा होता है, ऑब्वियसली उनके पास जुआन की मदद करने का टाइम नहीं था। दोस्तों जीजी भी यहाँ पे हंसते हुए कहता है सेकंड ब्रदर आपने बहुत अच्छा किया, अब हम इस आदमी को जल्दी से मार सकते हैं। जिसके बाद वो तुरंत ही कहते हैं फर्स्ट ब्रदर बस वेट करो, हम इसे मारकर जल्दी ही जो युआन को घेर लेंगे, चिंता मत करो। हालांकि जॉन के पास काफी सारे डिफेंस टाइप थॉट तो थे, लेकिन जॉन अब एनर्जी को यूज ही नहीं कर पा रहा था। केवल अपनी बॉडी की थोड़ी सी एनर्जी पर भरोसा करते हुए जॉन उनके साथ बिल्कुल भी कॉम्पीट करने में कैपेबल नहीं था। दूसरी तरफ ये अपना एक फिस्ट अटैक जॉन की तरफ जमा देता है। जीजी जीजी के इस अटैक के साथ जॉन उसे रोकने के लिए अपनी कुई को तो कंडेंस करता है, लेकिन ऑब्वियसली जियो यान इस कुई के साथ उसे नहीं रोक सकता था और जॉन सीधा ही इंजर्ड होकर जुबा केसरी की पिचकारी मारते हुए पीछे की तरफ चला गया होता है। जॉन खून से लथपथ और बेहद काइंड लग रहा था। दोस्तों यूनर, काइलिन और बाकी सभी लोग के चेहरे पीले पड़ चुके होते हैं। जॉन का बहता हुआ खून और सांसों के लेने की जो आवाजें आ रही थी उसे देखकर ऐसा लग रहा होता है कि जॉन की हालत ज्यादा अच्छी नहीं थी। यहाँ तक कि यूनर और कालिन की आंखों में भी दर्द होता है। वो किसी भी बुरे इरादे की परवाह किए बगैर हैवीली इंजर्ड जो यान की तरफ भागने लगती है और तुरंत ही कहती है ब्रदर जोयान, ब्रदर जोयान आप कैसे हैं? यहाँ पे यूनर तो लगभग रोने लगी होती है, लेकिन ऑब्वियसली कालिन यूनर की तरह रो नहीं रही होती, लेकिन उसकी आंखें लाल हो गई होती हैं और उसके सफेद दांत होंठों को कसकर दबाए हुए होते हैं और उसने एक भी वर्ड नहीं कहा होता। तभी जान कहता है यूनर, कालिन मैं ठीक हूँ, मेरी लाइफ अभी भी बहुत हार्ड है, मुझे इतनी आसानी से कोई नहीं मार सकता। जो देखकर यूनर यहाँ पे नाराज होते हुए कहती है ब्रदर जोयान ये सब मेरी गलती है कि मेरे पास पावर नहीं और मैं आपकी मदद नहीं कर सकती।
जो देखकर जॉन कहता है, इसका आपसे कोई लेना देना नहीं है। दोस्तों जी जी जब जॉन कितनी काइंड हालत को देखता है तो वो ये बहुत खुश हो रहा होता है और बुरी तरीके से स्माइल करते हुए कहता है, कितने प्यारे लवी डबी हैं, लेकिन अफसोस की बात क्या आपकी किस्मत काफी बुरी है। अब इस जोड़ी को यहीं खत्म होना होगा। और इतना कहने के बाद हैवीली इंजर्ड हो चुके जो यान के ऊपर वो दूसरे पाम अटैक से अटैक करता है, जो देखकर जो यान यूनर की तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहता है, यूनर रास्ते से हट जाओ, तुम इस अटैक को नहीं रोक सकती। जो देखकर यूनर जो यान के सामने आते हुए कहती है, नहीं ब्रदर जो यान, अगर आप मर जाओगे तो मेरे जीने का भी कोई मतलब नहीं, मैं भी आपके साथ मरना चाहती हूँ। वाह क्या लव है, ऐसा होना चाहिए यार, मैं भी आपके साथ मरना चाहती हूँ। वो तुरंत ही कहती है, हम हेवन में भी एक साथ ही रहेंगे, हम जिएंगे भी एक साथ और मरेंगे भी एक साथ। जॉन जब इस वर्ड्स को सुनता है तो जॉन के तो कान खड़े हो चुके होते हैं। जिसके बाद जॉन की नजर अचानक ही कालीन की तरफ जाती है। हालांकि कालीन ने अब तक कुछ नहीं कहा था, लेकिन वो जिस तरीके से सामने खड़ी हुई होती है उसकी प्रेजेंस ने यह साबित कर दिया था कि वो यहाँ जीने मरने के लिए एकदम तैयार है। जो देखकर जोयान का तो दिल एकदम से दग-दग हो गया होता है। जॉन को लगा होता है कि डेथ से पहले उसे सच्चा प्यार देखने को मिला है। हाँ तो बेटे एक एक बच्चे हो चुके तेरे इन दोनों से, तो क्या झूठे प्यार से एक एक हो गए? देख रहे हो थ्री एन फैमिली, झूठा प्यार था तो एक एक बच्चे, सच्चा वाला पता होता तो साला लाइन लगा देता। हालांकि अब जोयान अगर उन्हें मरने से रोकना चाहता है तो जोयान को यहाँ पर खुद मरना होगा। और वैसे भी ये जोयान की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसे अपनी वाइफ को प्रोटेक्ट करना चाहिए। और ये देखकर कि खतरनाक अटैक आने वाला है, जोयान की बॉडी में कोई भी फाइटिंग कोई नहीं होती। जॉन केवल अपनी फिजिकल बॉडी का यूज करते हुए यूनार और कालिन को पीछे की तरफ खींच सकता था, लेकिन ऑब्वियसली फाइटिंग कोई के सपोर्ट के बिना उसकी फिजिकल बॉडी भी भले ही अपने पीक लेवल पर हो, लेकिन एक ही टाइम पे दो लोगों को पीछे की तरफ खींचना इम्पॉसिबल था। इसीलिए वो जो पावरफुल अटैक होता है सीधा ही कालिन की बॉडी पर जाकर टकराता है और कालिन की जो चेस्ट होती है सीधा ही इस अटैक से छल्ली हो चुकी होती है। एक बड़ा सा होल चेस्ट पे क्रिएट हो चुका होता है और कालिन के मुंह से तुरंत ही ब्लड निकलने लगता है। जॉन यहाँ पे किसी भी चीज पे ध्यान न देते हुए सीधा ही कालिन की तरफ भागने लगता है। जॉन के पास कोई भी फाइटिंग कोई नहीं होती, वो एकदम नॉर्मल पर्सन की तरह होता है जो कालिन को सपोर्ट करने के लिए अपनी फिजिकल बॉडी का यूज कर रहा था। जॉन ने देखा था कि एक झटके में ही कालिन की बॉडी में बड़ा सा छेद हो गया होता है। साथ ही जो यान बिना कोई के भी यहाँ पे तेजी से दौड़ते हुए शायद सारी लिमिट्स को क्रॉस करते हुए कालिन के पास जाकर उसे गिरने से पहले पकड़ लेता है। जॉन यहाँ कालिन के चेहरे को देख रहा होता है, एकदम जिद्दी जिद्दी चेहरा, और अभी भी इसमें वही इंप्रेशन जो एक एम्परर में होता है। काइलिन की जो सांसें होती हैं धीरे धीरे स्लो हो रही होती हैं, हार्ट बीट जो होती है वो स्लो हो रही होती है। ऐसा लग रहा था काइलिन की डेथ किसी भी टाइम पे हो जाएगी। काइलिन यहाँ कांपते हुए कहती है, जियो जियो यान, मैं <clears throat> मैं सिर्फ इतना ही कर सकती थी। यहाँ पे कालीन खांसते हुए खून की उल्टी करते हुए कहती है, मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकती, मैं सिर्फ इतना ही कर सकती हूँ। और ऐसा कहते हुए कालीन के पीले चेहरे के ऊपर एक स्माइल दिखाई दे रही होती है और मुंह से खून बहने लगता है, जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है, कालीन तुम्हें कुछ नहीं होगा, कालीन तुम ठीक हो, बस थोड़ा सा वेट करो, कालीन तुम्हें कुछ नहीं होगा, मैं कुछ नहीं होने दूंगा। जॉन यहाँ पे कालीन के मुंह से बह रहे खून को तुरंत ही पूछने लगता है। जॉन यहाँ बस उसे यही कह रहा होता है, कालीन तुम ठीक हो जाओगी, तुम तुम मुझ पर भरोसा करो, मुझ पर भरोसा करो, मैं तुम्हें जरूर बचाऊंगा। मैं मैं एक एल्केमिस्ट हूँ, मैं एक सीनियर एल्केमिस्ट हूँ, मैं निश्चित तौर पे एक ऐसी पिल बनाने में कैपेबल हूँ जो तुम्हारी जान बचा सकती है। जिसके बाद जॉन अपने स्पिरिट रिंग से एक हाई लेवल की मेडिसिन पिल निकालकर उसे कालिन के मुंह में रख देता है। लेकिन ऑब्वियसली यहाँ पे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कालिन तुरंत ही कहती है ये सब बेकार है, मेरी लाइफ पावर खत्म हो रही है, ये सिर्फ मेरी फाइटिंग क्वी की बची हुई पावर है और मेरा आखिरी मूवमेंट भी, इस पिल को बर्बाद मत करो। जो देखकर जॉन गुस्से में चिल्लाते हुए कहता है नहीं, तुम्हें कुछ नहीं होगा, मुझ पर भरोसा करो कालिन। जो देखकर कालिन तुरंत ही कहती है तुम पहले पर्सन हो जो ह्यूमन होते हुए भी हमारी मेड्यूसा टाइप में इंटर कर सकते हो, तुम पहले पर्सन हो जो ह्यूमन होते हुए भी मेरी बॉडी को टच कर सकते हो, तुम पहले पर्सन हो जिसे मैं पसंद करती हूँ। और इतना कहते हुए कालिन की आंखें और आवाज, धड़कन और सांस सब बंद हो जाते हैं। और इसके बाद आसमान की आसमान की जी फाड़ देने वाली एक चीख की आवाज आती है। इस टाइम पे जो यान को गुस्से में चीखता हुआ देखकर जो भी इसे देख रहा था ऐसा लग सकता था कि वो भी इसे बर्दाश्त नहीं कर सकता। जॉन चीखते हुए कहता अब से जो मैं इस वर्ल्ड में आया, इस एशियंट वर्ल्ड में मेरे पास करने के लिए कोई काम नहीं था। मैं मैं अपने लोगों से प्यार करता हूँ, खासकर उन लोगों से जो मेरे सबसे क्लोज हैं। मेरी वाइफ, मेरी वाइफ को मारा। भले ही तुम हेवन या अर्थ में छिप जाओ, भले ही तुम अंडरवर्ल्ड में छिप जाओ, तुम कोई भी हो, तुम गॉड हो, तुम्हारे पावर कितनी भी स्ट्रांग हो, मैं तुम्हारा पूरा क्लेन तबाह कर दूंगा, तुम्हारी पूरी ब्लड लाइन तबाह कर दूंगा, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, यहां से आज कोई भी नहीं जा सकता, तुम सबको मरना पड़ेगा। इस टाइम पे ऐसा लग रहा होता है जैसे जॉन एकदम पागल हो चुका हो। आंखें एकदम ब्लड रेड होती हैं, इतनी ज्यादा रेड कि जॉन की आंखों में पुतलियों तक को देख पाना इम्पॉसिबल था। जॉन की बॉडी का जो किलिंग इंटेंट होता है वो इतना स्ट्रांग होता है कि ऐसा लग रहा होता है जैसे डेथ गॉड खुद अपेयर हो गया हो। दूसरी तरफ जो जीजी होता है वो अपने हाथ में तुरंत ही एक विफ को अपेयर करता है और उसमें अपनी एनर्जी को इंजेक्ट करते हुए सीधा ही उससे जो यान के ऊपर अटैक कर देता है। हवा में एक चीखने वाली आवाज आती है। ऐसा लग रहा होता है जैसे ये जो विफ अटैक है पूरी तरीके से अनबीटेबल हो और जॉन को एक ही बार में अटैक कर सके मार सकता हो। जो देखकर जो यान भी यहाँ पे चीखते हुए कहता है emperor body, flame emperor fire fist, creation finger. एक के बाद एक जो यान कंटिन्यू उस बीफ अटैक के ऊपर अपने अटैक चार्ज कर देता है और जॉन के अटैकों से टकराने के बाद इस बीफ अटैक की जो पावर थी वो लगभग आधी हो गई होती है। जिसके बाद जॉन के राइट हैंड में तुरंत ही अपीयर होती है उसकी फ्लेम है और जॉन सीधा ही पैर मारते हुए जमीन में उस वीव की तरफ दौड़ पड़ा होता है। जो देखकर जीसिन भी हैरान होता है कि क्या ये पागल हो गया है, वो सिर्फ अपने हाथ से इस वीव अटैक को पकड़ना चाहता है। दूसरी तरफ जॉन का राइट हैंड जिसमें फायर प्रोटेक्शन था वो एक शेर के मुंह की तरह ओपन होता है और उस भीफ को पकड़ लेता है। जॉन के हाथ से खून बह रहा होता है और जॉन को काफी पेन हो रहा होता है, लेकिन ऐसा लग रहा था जैसे जॉन को कुछ महसूस ही नहीं हो रहा, बल्कि जॉन तो सीधा ही दौड़ते हुए जी सिन की तरफ बढ़ गया होता है और तुरंत ही कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी वाइफ को मारने की।
तुम्हें इसकी कीमत चुकानी होगी। जो सुनकर जीसिन याद करता है कि जॉन ने पहले क्या कहा था। उसे उम्मीद नहीं थी कि जॉन इतना ज़्यादा पागल हो जाएगा। यह पहली बार था जब जीसिन की बॉडी के क्लोज कोई इतना ज़्यादा आया था। जीसिन के चेहरे पर हालाँकि कोई इंप्रेशन नहीं होता, लेकिन वो यहाँ पे काफ़ी हैरान होता है। दूसरी तरफ़ जो यान की सारी की सारी डिज़ायर, सारा किलिंग इंटेंट, जो यान की पूरी पावर इस टाइम पे जॉन के पंच के अंदर स्टोर हो रही होती है, जिसके बाद एक तेज धमाके की आवाज़ आती है और एक तेज एक्सप्लोजन। देखा जा सकता था कि जॉन के फिस्ट अटैक के साथ ही स्पेस के अंदर पूरा का पूरा एक होल क्रिएट कर दिया गया था, जिसे देखकर तो जी सिन भी शांत नहीं रह सका होता। और जो यान के पंच को रोकने के लिए वो तुरंत ही अपने लेफ़्ट हैंड को बढ़ाता है, जिससे एक अनबीटेबल पावर रिलीज़ होती है। और जी सिन के बाएँ हाथ के जो कपड़े होते हैं वो टुकड़े टुकड़े हो चुके होते हैं, यहाँ तक कि वो भी कई मीटर पीछे तक जाता है और थोड़ा सा हैरानगी से जॉन को देखता है। उसे उम्मीद नहीं थी कि सिक्स स्टार की पावर के बाद भी वो जोयान द्वारा पीछे की तरफ़ घसीटा जाएगा। वो तुरंत ही कहता है, तुम लिटिल बास्टर्ड, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे चोट पहुँचाने की? उसकी आँखों में अनबिलीवेबल इंप्रेशन होते कि एक थ्री स्टार डाउडी उसे इंजर्ड कर सकता है। वो तुरंत ही कहता, बहुत अच्छे, तुमने मुझे चोट पहुंचाई, भले ही तुम मर भी जाओ, तुम मुझे चोट पहुँचाने में कैपेबल हो तो तुम्हें इसका दस गुना चुकाना होगा। जिस इनकी जो आवाज़ होती काफ़ी अजीब और उदास होती है और वो अपने लेफ़्ट हैंड के नाखूनों को अचानक ही लहरा कर एक क्लॉ अटैक क्रिएट करता है। उसके नाखून तुरंत ही बड़े होकर बाहर निकल आए होते हैं। यह ऐसा लग रहा होता है जैसे ये ब्लड निडल की तरह हो, जो जो यान की तरफ़ बढ़ रहे थे, लेकिन जोयान इनसे बिल्कुल भी डॉच नहीं करता और ये सिक्स के सिक्स निडल जो यान की हड्डियों में घुस गए होते हैं और जो यान को ज़मीन में गिरा दिया होता है। वो तुरंत ही कहता है, मुझे ये soul eating clay soul eating needles बड़ी मुश्किल से मिली। अब अगर आज तुम बचना भी चाहते हो तो ये इम्पॉसिबल है। ये सिक्स सोल ईटिंग निडल्स तुम्हारी सोल को खा जाएँगी, तुम्हारी पूरी स्पिरिचुअल पावर अब्जॉर्ब कर जाएँगी। मैं देखना चाहता हूँ कि क्या तुम अभी भी मेडिसिन फेयर के वही ब्लैक हॉर्स हो। वो तुरंत ही हँसते हुए कहता है, ना केवल मैंने तुम्हारी वाइफ को मारा बल्कि मैं तुम्हें भी मार डालूँगा, जिसके बाद मैं ये नीले कपड़े पहने हुए लड़की को भी अपने चाकू से काट कर इसका खून पीना चाहता हूँ। टाइम आने पर वो भी वैसी ही दिखेगी। जिसके बाद ये दो बूढ़े और इसके बाद वो गुयुआन और झुकून की तरफ़ इशारा करता है और कहता है, वो भी ज़िंदा रहने में कैपेबल नहीं होंगे। दूसरा जो यान जीसिन की बातें सुन रहा होता है, उसकी बॉडी जो ज़मीन से चिपकी हुई होती है और एकदम हिल नहीं पा रही होती, लेकिन जॉन की आँखों का जो किलिंग इंटेंट होता है वो अभी भी बढ़ रहा होता है। तभी जॉन कहता है, अगर तुम्हारे अंदर हिम्मत है और तुम वास्तव में ऐसा कुछ करने की हिम्मत करते हो तो ब्लडी ओल्ड बास्टर्ड, एक बात याद रखना, मैं जो यान हेवन की ओथ लेकर ये कहता हूँ, अगर तुम मरना भी चाहो तो मैं तुम्हें मरने नहीं दूँगा और तुम्हें जीने भी नहीं दूँगा। मैं तुम्हें ऐसी मौत दूँगा कि तुम्हारी सोल भी उसे देखकर कांपेगी। इस टाइम पे जोयान की वॉइस में कमिटमेंट को कोई भी सुन सकता था, जो देखकर वो हँसते हुए कहता है, क्या तुम में ऐसी स्ट्रेंथ है? क्या तुम्हें लगता है कि तुम मुझे मार सकते हो? और इसके बाद वो अपनी इंडेक्स फिंगर से जोयान के सिर की तरफ़ इशारा करते हुए कहता है, आओ मुझे मार डालो, मैं तो मरने का इंतज़ार कर रहा हूँ।
या फिर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें मार डालूं? जो देखकर जुआन कसकर ज़मीन में पड़े हुए पत्थरों को दबाता है और वो पत्थर पाउडर में बदल चुके होते हैं। जो यान के नाखून उसकी हथेली में गड़ चुके होते हैं, जिससे खून टपक रहा होता है। तभी वो तुरंत ही कहता है, यह काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। चलो तुम मुझे मारना चाहते हो तो मैं इंतज़ार करता हूँ। चलो मुझे मारो। यहाँ पे जीसिन बैठ गया होता है। दोस्तों, जो यान की आँखें एकदम ब्लड रेड होती हैं और वो तुरंत ही कहता है, यकीन रखो, अगर आज मैं नहीं मरा तो फ्यूचर में तुम्हें दस गुना या कहूँ तो सौ गुना चुकाना पड़ेगा। जो सुनकर जीसिन जॉन को एकदम एरोगेंटली देखता है और स्माइल करते हुए कहता है, तुम्हारे पास मौका नहीं है बच्चे। और ऐसा कहते हुए वो बिना किसी फाइटिंग क्विक का यूज़ किए हुए जो यान को अपने पैर से मारता है। और क्योंकि जॉन की बॉडी में पहले से ही सोल ईटिंग नीडल्स अंदर की तरफ़ घुस चुकी थी, जॉन के पास भागने का कोई मौका नहीं था। और जॉन के वार्न होने के बाद से यह फ़र्स्ट टाइम था जब जॉन को इस तरीके के अपमान को झेलना पड़ा था कि कोई उसे पैरों से मार रहा था। लेकिन जॉन उसके अगेंस्ट कुछ नहीं कर पा रहा था। लेकिन जॉन के दिल की जो नफरत होती है वो बढ़ती जा रही होती है। जॉन यहाँ पे गुस्से में दहाड़ते हुए कहता है, ये वही है जिसने काइलिन को मारा। ये वही है जो मुझे नाराज़ करने की हिम्मत करके मेरी डिसरिस्पेक्ट करता है। ये वही है जिसने यूनर को मारने के लिए कहा। ये सब सिर्फ़ इसकी वजह से है। ये आवाज़ जॉन के सोल के डीप एरिया से आ रही होती है और अचानक ही जोयान के दिमाग में एक रेड कलर की फिकल दिखाई दे, फिगर दिखाई देती है, जिसकी जो प्रेजेंस और चेहरा होता है वो थोड़ा थोड़ा धुंधला था और जॉन ये नहीं बता सकता था कि ये कैसा दिखता है, जैसे उसके चेहरे पर कोई भी इंप्रेशन ही ना हो। लेकिन जॉन ऑब्वियसली इस फिगर से बेहद फैमिलियर था। जो यान तुरंत ही उससे कहता है, तुम कौन हो? तुम मुझे यहाँ क्यों लाए हो? मुझे बाहर जाने दो, मुझे उसे मारना है, मुझे काइलिन का बदला लेना है, वरना मैं इस पूरे एशियन वर्ल्ड को तबाह कर दूँगा। जॉन की एक लंबी दहाड़ सुनाई देती है और जॉन की बॉडी से extremely bile devil aura release हो रहा होता है। जॉन की बॉडी के चारों तरफ़ देखा जा सकता था स्कारलेट रेड कलर का ऑरा, जैसे कि जॉन खून का प्यासा हो और ये ऑरा भी। तभी वो जो ब्लड कलर की फिगर होती है वो जो यान की तरफ़ देखती है और जॉन के डेमोनिक ऑरे को तो उसकी आँखें सिकुड़ गई होती है। वो तुरंत ही कहती है, ये लड़का पहले जैसा नहीं, मैं चाहता था कि यह पूरी तरीके से अपने कंट्रोल में रहे, लेकिन ऐसा लगता है मुझे फिर से अपेयर होना होगा। जिसके बाद एक आवाज़ आती है, क्या तुम फिर से स्ट्रांग होना चाहते हो? क्या तुम उन लोगों का बदला लेना चाहते हो जिन्होंने आपको धमकाया, जिन्होंने आपकी डिसरिस्पेक्ट की? क्या आप बाहर के उन दोस्तों को बचाना चाहते हो? क्या तुम उस खूबसूरत से सांप को बचाना चाहते हो? लगातार तीन प्रश्न जो यान से पूछे जाते हैं, जो उसके सामने की ब्लड फिगर पूछ रही होती है, जो देखकर जॉन की स्कारलेट रेड आइज़ चमकने लगती है और जॉन केवल आखिरी वर्ड पे ध्यान देते हुए कहता है, कालिन को बचाओ। जॉन तुरंत ही कहता है, क्यों? तुम मेरी मदद क्यों करना चाहते हो? जॉन यहाँ पे थोड़ा सा शांत हुआ होता है, जो देखकर वो फिगर तुरंत ही कहती है, अभी तो कुछ खास नहीं, तुम्हें यह फ्यूचर में पता चलेगा। बस मुझे तुम्हारे इस बॉडी को कंट्रोल करने दो, हम उन्हें मार डालेंगे। मैं तुम्हारे सभी लोगों को प्रोटेक्ट करूंगा, मुझे बस अपनी बॉडी दो, मैं उस सांप को भी बचा सकता हूँ। जॉन के कानों में जैसे ये अट्रैक्शन भरी आवाज आती है तो ऐसी सिचुएशन में ऑब्वियसली ये कहा जा सकता था कि जॉन के दिमाग में अभी कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता। जॉन एकदम पागल होता है, लेकिन इस ब्यूटीफुल वॉइस को सुनकर जॉन की पूरी बॉडी कांपने लगती है। लेकिन जॉन की आंखें जो थोड़ी थोड़ी क्लियर हुई होती हैं वो फिर से लाल हो गई होती हैं। जॉन के कानों में सिर्फ यही आवाज आती है, मेरे साथ चलो, मुझे अपनी बॉडी यूज करने दो, मैं तुम्हें स्ट्रांग बना सकता हूँ, मैं तुम्हें बचा सकता हूँ। तभी अचानक आवाज आती है, सोचो तुम्हारा अपमान कैसे हुआ, तुम्हारी वाइफ की डेथ कैसे हुई, क्या तुमने इसे देखा, क्या तुमने अपनी वाइफ को देखा, क्या तुम बदला नहीं लेना चाहते? तो बस मेरे साथ मेरी बात सुनो, मेरे साथ लड़ो और आगे बढ़ो, और एक दिन ये पूरा वर्ल्ड तुम्हारे नाम से कांपेगा। जो देखकर जॉन कहता है, बात करना बंद करो, चुप। एक तेज आवाज आसमान की तरफ उठती है और जो यान की ये चीख होती है। जॉन की आंखें लाल हो गई होती है, लेकिन ऐसा लग रहा होता है कि जॉन की आंखों में अब कोई जान नहीं थी, बस केवल एक वाइल्ड और इविल एनर्जी। जिसके बाद अचानक ही कुछ पल के लिए जॉन का ऑरा पूरी तरीके से उसकी बॉडी से गायब हो जाता है, जैसे कि जॉन की बॉडी में कोई लाइफ पावर ही ना हो। और अगले ही पल एक तेज आवाज सुनाई देती है, ओल्ड बास्टर्ड, तुमने ही मेरी वाइफ को मारा, ये तुम ही थे, तुम ही हो जो मुझे मारना चाहते हो, तुम हो जो यूनर का खून पीना चाहते थे, तुम मरने लायक हो। जैसे ये लास्ट वर्ड आता है इसमें एक ईविल ऑरा होता है। इस टाइम पे जॉन की पूरी बॉडी से ब्लड बह रहा होता है और आंखों में भी ईविल इंटेंट। जॉन केवल एक डेथ गॉड की तरह था जो मानो अभी अभी नरक से हजारों लोगों को मार कर निकला हो। जॉन के दिमाग में केवल एक ही वर्ड आ रहा था, उसे मार डालो। जैसे बीजीएमआई में नहीं बोलता श्रीमान जो दिख रहा है उसे उड़ा दो, वैसे ही जॉन के दिमाग में और दिल में केवल एक ही वर्ड होता है, मार डालो, मार डालो, इन सभी ओल्ड बास्टर्ड्स को मार डालो, जिसने मेरी कायलिन को छीन छूने की हिम्मत की उन सबको मार डालो। जो यान की बॉडी से निकलने वाली इविल इंटेंट को महसूस करते हुए जीसिन, जो कि सिक्स स्टार डाउडी था, अनजान में कुछ कदम पीछे हट गया होता है और जो यान को देखते हुए उसका चेहरा डर से भरा हुआ होता है। वो जुआन को देखते हुए कहता है, ये पर्सन ये इतना अजीब कैसे हो सकता है, क्या ये वही कमजोर पर्सन है जिसे मैं अपने पैरों के नीचे रौंद रहा था? जॉन इस टाइम में पूरी तरीके से एक किलर की तरह लग रहा होता है। जीसिन की आंखें एकदम हैरान होती है, लेकिन जॉन ने उसे इग्नोर कर दिया होता है। जो यान लगातार चिल्लाते हुए आ रहा होता है, बोल्ड बास्टर्ड, मैं तुम्हें मारना चाहता हूँ, तुम मर जाओ। और ऐसा कहते हुए जॉन सनसनाता हुआ एक फिस्ट अटैक क्रिएट करके जी सिन की तरफ चार्ज कर देता है। इस टाइम पे यह भी चीज देखी जा सकती थी कि जो यान का जो फिस्ट अटैक था वो जब कंडेंस हो रहा होता तो ऐसा लग रहा था जैसे वो स्पेस चीर के एनर्जी को वापस से गैदर कर रहा हो, और ये अटैक जो स्पेस को क्रैक करके एनर्जी ढूंढ रहा था।
वो जब अटैक करेगा तो स्पेस तो छोड़ो, बंदे की नीचे की फाड़ देगा। जी सिन को ये बात समझ आ गई थी और जी सिन अब यहाँ पे फाइट बैक तो बिल्कुल नहीं करना चाहता था, क्योंकि उसने देख लिया था पंच कंडेंस करने के लिए जगह क्रैक कर सकता है तो तगड़ा ही अटैक होने वाला है। जी सिन तुरंत ही पीछे की तरफ हटने लगता है और जो यान के फिस्ट अटैक को देखते हुए तुरंत ही चिल्लाते हुए कहता है एम्परर आर्मर। सिक्स स्टार डाउडी के ऊपर के लोग ऑब्वियसली पहले से ही काफी ज्यादा समझदार थे और फाइव स्टार के कंपैरिजन में कई गुना ज्यादा स्ट्रॉन्ग। जैसे ही वो स्पेस सॉलिडिफिकेशन यूज कर सकते थे तो वो हाई लेवल के आर्मर को भी क्रिएट कर सकते थे। जैसे ही उसका attack I mean armour create होता है, जो यान का जो ये पंच होता है सीधा ही उसकी चेस्ट पर जाकर गिरता है और अचानक ही एक क्रंच की आवाज आती है और ऐसा लगता है जैसे स्पेस में ब्लास्ट हो गया हो। इस अटैक से जी सिन का जो आर्मर होता है पूरी तरीके से हिलने लगा होता है और उसके आर्मर में जहां जियान का फिस्ट अटैक टकराया था पूरा का पूरा होल हो गया होता है, गोल गोल हो गया होता है, माइक्रोमैक्स का प्रिंट बन गया था। यहाँ सिक्स स्टार डाउडी लेवल के वॉरियर का आर्मर ब्रेक हो गया होता है थ्री स्टार डाउडी लेवल के पंच की पावर से, जो देखकर जीसिन को भरोसा नहीं हो रहा था कि ये कैसे हो सकता है। मैं अभी तक यह सोच रहा हूँ कि वो रेड फिगर कौन है, खैर आगे पता चलेगा, कुछ सस्पेंस भी रहने चाहिए। साथ ही इस टाइम पे इस अटैक का कंपैरिजन सिक्स स्टार डाउडी से नहीं किया जा सकता। साथ ही बेचारे को कैसे ही पता चल सकता था कि सामने वाला जियोयान जोयान नहीं है। हालांकि ऐसा नहीं है कि वो वो नहीं है, वो वही है, लेकिन वो गुस्से में है। साथ ही जीसिन ने भी महसूस किया होता है कि जोयान के अंदर कुछ तो अजीब है। ये ऐसा लग रहा होता है जैसे जोयान ने पावर बढ़ाने के लिए किसी अननोन टेक्निक का यूज किया है और थ्री स्टार से अपनी पावर को सिक्स स्टार तक बढ़ा दिया है, वरना वो जोयान उसे इतना ज्यादा इंजर्ड कैसे कर सकता था। यहाँ पे जियो युआन और जी यू जो एक दूसरे से लड़ रहे होते हैं वो भी जोयान के बदलावों को नोटिस करते हैं, जो देखकर जियो युआन के चेहरे पर जो चिंता होती है उसमें थोड़ा सा रिलैक्स होता है। घंटा तेरा रिलैक्स की माँ की पूजा, जी यू को मारो, जियो यान की मदद कर। वैन जो आई मीन सॉरी कालीन की ऐसी तैसी हो गई यार, साले राइटर उसको कुछ हुआ मैं माँ की आंख तेरे को चाइना में ढूंढ के आऊंगा सरसों का तेल लेके। इज्जत से जिंदा हो जानी चाहिए, नहीं अगला हर एक एपिसोड स्टार्ट होने से पहले तुझे गाली खाने को पूरा टाइम दूंगा मैं। यहाँ पे वो एकदम हैरान होता है जियो, वो जब जोयान की बॉडी के अंदर इस मोटी इविल एनर्जी की लेयर को देखता है तो काफी ज्यादा हैरान होता है। दोस्तों जोयान को एक आवाज सुनाई देती है, जोयान अगर तुमने मेरी बॉडी को टच करने की हिम्मत की तो मैं निश्चित तौर पर तुम्हें मार डालूंगी, मुझसे दूर रहो, तुम ये नहीं कर सकते। ये वो वर्ड होते हैं जो जोयान को जैनान एकेडमी के अंदर फॉलन हार्ट फ्लेम को कब्जा करने के लिए जब जोयान मैग्मा वर्ल्ड में था तब सुनाई दिए थे, जो कि काइलिन के कहे गए वर्ड थे। जोयान तुरंत ही कहता है ये कितनी क्लियर है, लेकिन अफसोस की बात की अब वो यहाँ नहीं है। जोयान की आंखें एकदम उदास होती हैं जिसमें कोई भी इंप्रेशन नहीं होता। ऐसा लग रहा होता है जैसे जॉन खुद की बॉडी को कंट्रोल कर ही नहीं रहा, बस एक पपेट के तौर पर जो यान अपनी बॉडी को इधर उधर घुमा रहा है। ना ही जॉन कोई कोई पावर का यूज कर रहा था, बस नॉर्मल फिस्ट अटैक। लेकिन जोयान की बॉडी से निकलने वाला स्ट्रॉन्ग इविल इंटेंट अभी भी काफी खतरनाक था और इस फाइटिंग टेक्निक या पैटर्न को देखते हुए जिस इनको काफी ज्यादा प्रॉब्लम महसूस हो रही होती है, क्योंकि उसके साथ जोयान फाइट करते हुए फाइटिंग क्वी का यूज ही नहीं कर रहा था, बल्कि अपनी बॉडी में फैली हुई इविल क्वी का यूज कर रहा होता है। वो तुरंत ही कहता है थर्ड लिटिल ब्रदर एक साथ आओ और इसे मारने में मदद करो। जो सुनकर जीजी भी सेकंड ब्रदर की बात सुनकर उसकी तरफ दौड़ आता है। यहाँ पे अब उसे यकीन नहीं था कि जीजी और वो दोनों मिलकर भी जोयान को नहीं रोक पाएंगे। तभी जीजी तुरंत ही कहता मेरे पास एक और तरकीब है, लेकिन केवल एक ही अटैक। अगर मैं जोयान को नहीं मार पाया तो मुझे बैकलैश झेलना होगा, जो कि होगी मेरी डेथ, जो कि है ब्लड ड्रिंकिंग ब्लेड। दूसरी तरफ जो वो जोयान के ऊपर ब्लेड लेकर दौड़ पड़ा होता है और जीसिन कंटिन्यू जोयान के ऊपर अटैक कर रहा होता है। और यहाँ पे जोयान उसकी आंखों और चेहरों पे कोई इंप्रेशन नहीं, जोयान को बस आवाजें सुनाई दे रही होती हैं, जोयान अगर मैं तुम्हें नहीं मार रही तो इसका मतलब ये नहीं कि मैंने तुम्हें माफ कर दिया या जो हुआ वो सही था, ये सिर्फ इसलिए है क्योंकि हमारे बीच सिर्फ एक एग्रीमेंट है। और यहाँ पे जॉन फिर एक अटैक करता है, फिस्ट अटैक। फिर जॉन को अब बात सुनाई देती है, जो यान मैं कोई कांच का ग्लास नहीं हूँ, ना ही कोई फ्लावर पॉट, तुम इस क्वीन को सॉफ्ट समझने की हिम्मत बिल्कुल मत करना, आई मीन किंग को। जिसके बाद जॉन फिर अटैक करता है, जिसके बाद फिर जॉन को आवाज सुनाई देती है, जो यान आप मेरी बॉडी पर कब्जा करने वाले पहले पर्सन हैं, आप मुझे जीतने वाले पहले पर्सन हैं। मेरे मेडूसा ट्राइब के रूल के अकॉर्डिंग मुझे अपनी लाइफ में अब कभी भी किसी भी चीज के लिए और खेद महसूस नहीं होगा। और ये भी काइलिन ने कहा हुआ होता है। ये सब काइलिन के वो वर्ड्स थे जो जोयान को अब याद आ रहे थे। और यहाँ पे जॉन तुरंत ही कहता है, काइलिन तुम बेवकूफ हो, तुम इडियट हो। यहाँ पे जॉन का दिल धड़क रहा होता है जोरों से, जैसे कि वो जॉन को रियलाइज करा रहा हो कि तुम बहुत वीक हो, तुम किसी को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे जॉन तुरंत ही कहता है, काइलिन मुझ पे भरोसा करो, मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा, मैं तुम्हें बचाऊंगा, मैं तुम्हारा बदला जरूर लूंगा। मुझे इस वर्ल्ड के लाइफ और डेथ से कोई फर्क नहीं पड़ता, भले ही तुम्हें बचाने के लिए मुझे इस पूरे वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय करना पड़े, मैं करूंगा। मैं बस तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ, अच्छे से रहना चाहता हूँ, मैं सिर्फ तुम सबको प्रोटेक्ट करना चाहता हूँ। जॉन यहाँ पे कालिन के हर एक थॉट के बारे में सोच रहा होता है, यहाँ तक कि जो यान के दिमाग में लास्ट में वो सीन आता है जहाँ जो यान के ऊपर आ रहे अटैक को रोकने के लिए काइलिन सामने आ गई थी। और दूसरी तरफ जो यान का जो गुस्सा अभी तक दबा हुआ था वो अचानक से फिर से जॉन की आंखों में आ जाता है। दूसरी तरफ जोयान कभी स्माइल कर रहा होता है, कभी गुस्सा हो रहा होता है। और जान के अनजाने में इन इंप्रेशन को देखकर जेसिन और जियो को काफी ज्यादा ठंडक महसूस हो रही थी। दूसरी तरफ जोयान यहाँ पे हैवी जुआन रूलर को उठा लेता है। जान की पूरी बॉडी की इविल एनर्जी उस रूलर के अंदर जाने लगती है। दूसरी तरफ जोयान का आंखों का कलर भी थोड़ा थोड़ा ठीक होता है, जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है, इटर्नल फायर रेसिएंट रूलर। जॉन का अटैक का सामना करते हुए जीजी और जीसिन दोनों ही अभी भी सीरियस होते हैं। हालांकि जॉन की ताकत उनसे ज्यादा स्ट्रांग नहीं थी, लेकिन उसके अटैक और टेक्निक वो काफी अजीब थे। दूसरा जो रूलर अटैक होता वो भी उन्होंने देखा था, एक ब्लैक एनर्जी की तरह उनकी तरफ बढ़ता है और एक क्रूअल बीस्ट में बदल जाता है, जो सीधा ही जी सिन की तरफ जाकर बढ़ने लगता है, जो देखकर जी सिन तुरंत ही कहता है सावधान। लेकिन बेचारे इससे पहले कि कोई अटैक कर पाता, ये अटैक उससे जाकर टकराता है और वो हैवीली इंजर्ड हो गया होता है और रुकने से पहले सैकड़ों फीट पीछे की तरफ गया था।
दूसरी तरफ जो यान जो सिक्स स्टार डाउडी के नॉर्मल अटैक का सामना नहीं कर पा रहा था, वो इस टाइम पे पागलों वाली सिचुएशन के साथ उससे लड़ रहा होता है और सामने वाला बंदा जोयान के अटैक से इस तरीके से पीटा जा रहा होता है। दूसरी तरफ जी जी जो यूनर गु यान और बाकी लोगों पर अटैक करने की स्ट्रेटजी बना रहा था, वो तुरंत ही कहता है सेकेंड ब्रदर और चौंक गया होता है। साथ ही वो जीसिन के बगल में आकर जॉन को अलर्ट तरीके से देखते हुए कहता है सेकेंड ब्रदर ये बच्चा अजीब है, हम दोनों को अपनी स्पेशल टेक्निक का यूज करना होगा। दूसरी तरफ इस टाइम पे ये दोनों तुरंत ही से हिलाते हैं और काफी उदास होते हैं। इन्हें उम्मीद नहीं थी कि वास्तव में फाइव स्टार और सिक्स स्टार की पावर के साथ भी वो जो यान से कॉम्पीट नहीं कर पाएंगे। ये उनके लिए बेइज्जती वाला मामला हो गया था। तो चलो गाइस अब इसके साथ एपिसोड को यहीं एंड करेंगे। नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे क्या होने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड पे। बाय बाय थ्री फैमिली। मुझे बुरा लग रहा है यार काइलिन का, क्या बोलूँ, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। दिमाग खराब हो गया मेरा।